Hello everyone, welcome to our channel Udaan Sapno ki. आज हम करेंगे आपका Science का मिड टर्म का जो आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं मिड टर्म में, उसका जो syllabus है उसको हम ब्रीफली देखेंगे। देखिए जो आपका Science है उसमें आपके सिर्फ पाँच चैप्टर आ रहे हैं, आपका second chapter, fifth chapter, eighth, ninth और थर्टीन। इसमें क्या-क्या इम्पोर्टेंट है जो आपको करना है, सिर्फ आप वही कर लीजिए, आपको उससे काफ़ी अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। तो चलिए हम देख लेते हैं क्या-क्या करना है हमें चैप्टर वाइज, टॉपिक वाइज। ये देखिए आपका जो सेकंड चैप्टर है वो है आपका क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं। इसमें देखिए आपको क्या करना है। सबसे पहला जो टॉपिक है जो आपके एग्ज़ाम में आएगा, जो बताया गया है वो है तत्व, यानी कि तत्व के बारे में पूछा जाएगा। तत्व क्या है? चिन्ह द्वारा तत्व सरल पदार्थों में नहीं तोड़ा जा सकता। तत्वों को एग्जाम्पल दे रखे हैं तांबा, चांदी, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, है ना। तत्व को एन को नाइट्रोजन लिखते हैं, ऑक्सीजन को ओ टू लिखते हैं। ये सब ये इसके सिंबल हो गए। अब आप देखिए इसके साथ में आपका यौगिक और मिश्रण भी है, यानी कि आपको तत्व पढ़ना है, यौगिक पढ़ना है और मिश्रण पढ़ना है। तो ये आपका मिश्रण हो गया। यौगिक क्या होते हैं? अपने अवयवों में टूट जाते हैं, यानी कि दो जो तत्व हैं उनको अगर हम मिला देते हैं तो वो हमारा क्या बन जाता है, यौगिक बन जाता है। फॉर एग्जांपल पानी, नमक, चीनी, ठीक है। इसके बाद जो आपको पढ़ना है तत्व आपको पढ़ना है, यौगिक आपको पढ़ना है, इसके बाद में आपको मिश्रण भी पढ़ना है। आप देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आता है कि मिश्रण बताइए और मिश्रण के टाइप बताइए। मिश्रण जो है वो दो टाइप का है, समांगी और असमांगी। तो समांगी का मतलब सेम, जैसे समान रूप से वितरित हो रहा है, पानी और चीनी, पानी और अल्कोहल। तो पानी और चीनी को जब आप घोलते हैं या पानी या अल्कोहल को जब घोलते हैं तो वो सेम एक ही सिचुएशन में दिखेगा आपको, वो आपका विलयन के रूप में दिखेगा। असमांगी का मतलब जो मिक्स नहीं हो पाता है, ठीक है, असमान रूप से वितरित रहते हैं, फैले हुए रहते हैं, जैसे रेत और चीनी, पानी और तेल। अब पानी और तेल को जब आप मिक्स करेंगे तो वो मिक्स होता है, नहीं होता, तेल उसके ऊपर तैरता रहता है, ठीक है। तो ये आपका असमांगी हो गया, यानी कि आपको ये इतना ये जो है ये देखना ही देखना है, इन दोनों में डिफरेंस भी पूछा जाता है। इसके अलावा आपको ये सब नहीं करना है, ये पृथक की विधियाँ ये नहीं करनी है। तत्व जो है धातु, उपधातु और अधातु। धातु आपको पता ही है, ठीक है, उपधातु धातु के बीच में होता है, अधातु, अधातु की ये बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं, ये आप पढ़ लीजिएगा, ये आपने छोटी क्लासेस में भी पढ़ी है, ये जनरली आप पढ़ लीजिएगा, एज सच कुछ आएगा नहीं। तत्व हो गया, यौगिक हो गया, मिश्रण हो गया, समांगी असमांगिक हो गया। इसके बाद मेन जो आपको पढ़ना है वो आपको दो टॉपिक और बचे आपके, कोलाइड और निलंबन, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे असमांगी का एग्जाम्पल है ये, ठीक है, असमांगी का एग्जाम्पल है कोलाइडल और निलंबन। तो ये आपको बेसिकली पढ़ना है। तो चलिए देख लेते हैं।
ये देखिए मिश्रण क्या है, मिश्रण की डेफिनेशन आप यहाँ से करेंगे। मिश्रण एक पदार्थ है जो दो या दो से अधिक तत्वों अथवा यौगिक के सही रूप से संयुक्त हुए बिना मिलता है। जैसे वायु हो गया, वायु में बहुत सारी चीज़ें होती है ना, ऑक्सीजन होता है, नाइट्रोजन होता है, ऑर्गन होता है, कार्बन डाइऑक्साइड, जल वाष्प, कितने सारी चीज़ें हो गई, तो वो हमारा क्या कहलाता है, मिश्रण। आप इसकी डेफिनेशन यहाँ से देख लीजिएगा। मिश्रण के प्रकार अभी हमने पढ़े, समांगी होता है और विषमांगी, तो आप यहाँ से डेफिनेशन अच्छे से पढ़ लीजिएगा। वे मिश्रण जिनमें पदार्थ परस्पर रूप से मिश्रित होते हैं और एक दूसरे से अविभेद होते हैं, यानी कि अलग नहीं होते, एक साथ होते हैं। और इसमें आपका क्या हो जाएगा, <coughs> जिन्हें हम पृथक कर सकते हैं, अलग जो रहते हैं, और एग्जाम्पल भी हैं, तो ये पूछा जाता है। ये दोनों चीज़ें मैंने आपको बता दी, एग्जाम्पल भी इनमें दोनों में दिए हुए हैं। इसके बाद में जो आपको पढ़ना है, आपकी दो चीज़ें हो गई। अब देखिए आपको पढ़ना है कोलाइडल सोल्यूशन और निलंबन। देखिए टाइप ऑफ मिक्सचर यानी कि मिश्रण के प्रकार, तीन तरह के मिश्रण होते हैं हमारे पास, वास्तविक, कोलाइडल और निलंबन। तो आपको जो पढ़ना है कोलाइडल और निलंबन पढ़ना है। इसमें डिफरेंस बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और एग्जाम्पल के साथ। तो इसमें क्या होता है, इसमें जो विलायक के कण का आकार जो होता है वास्तविक से बड़ा होता है, निलंबन से छोटा होता है। इसमें कणों का आकार बहुत बड़ा होता है, कणों को नंगी आंखों से नहीं देख सकते, इसमें हम देख सकते हैं। सामग्री दिखाई देती है परंतु वास्तव में विषमांगी होती है, यानी कि हमें लगता है मिली हुई है लेकिन मिली हुई नहीं होती है। इसमें आपका क्या होता है, ये सब अलग अलग होता है, ठीक है। इसे हम अलग नहीं कर सकते, पृथक नहीं कर सकते, इसको हम अलग कर सकते हैं, छान के अलग कर सकते हैं, है ना। अगर हम मिट्टी, पानी है, पानी में पत्थर डालेंगे तो उसको हम अलग कर सकते हैं। अपारदर्शी होता है, ये पारभासी होता है, पारभासी मतलब जिसमें से लाइट थोड़ी पास हो सकती है। स्थायी विलयन होता है, ये अस्थायी विलयन होता है। इसमें आपका टिंडल इफेक्ट दिखता है और इसमें टिंडल इफेक्ट दिखा भी दिखाई भी देता है और कहीं कहीं नहीं भी दिखाई देता है, तो दोनों पॉसिबल इसमें सोल्यूशन सिचुएशन हो जाएंगी। तो डिफरेंस पूछा जाता है, आप डिफरेंस देख लीजिएगा। ये आपका डिफरेंस हो गया, यानी कि इन दोनों के बीच का आपका अंतर हो गया, तो ये आप यहाँ से कर लेंगे। इसके बाद एक चीज़ और है जिसमें आपको एग्जाम्पल पूछे जाएंगे, जैसे ये देखिए, ये कोलाइडल विलयन के कुछ एग्जाम्पल हैं। इसमें एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आ सकता है कि एरोसोल जो ये अगर द्रव और गैस है तो वो किस प्रकार का वो है, तो आप एरोसोल लिखेंगे। या ये पूछा जा सकता है कि जो धुआं है वो कौन किसका प्रकार है, तो वो एरोसोल है। और उसमें क्या क्या मिक्स होता है आपका, ठोस और गैस, यानी कि दो चीज़ें मिक्स होके क्या बनाती हैं, एरोसोल। एरोसोल एग्जाम्पल क्या हो गया, धुआं। जैसे फोम है, फोम क्या होता है, झाग होता है, शेविंग क्रीम में यूज़ होता है, तो वो गैस और द्रव के मिलने से बनता है। तो ये जो आपकी टेबल है वो आप देख लीजिएगा, ये अच्छे से देख लीजिएगा, ये आ सकता है। तो आपका फर्स्ट चैप्टर यहाँ कंप्लीट होता है। फर्स्ट चैप्टर में सिर्फ इतना ही था जो मैंने बताया। अब हम चलते हैं फिफ्थ चैप्टर।
ये आपका फिफ्थ चैप्टर है। देखिए फिफ्थ चैप्टर का आपका चैप्टर का नाम है जीवन की मौलिक इकाई कोशिका। कोशिका के बारे में पढ़ना है। इसमें भी आपको बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है, कुछ चीज़ें पढ़नी है। तो सबसे पहले आपको पढ़ना है कि कोशिका जीवन की मौलिक इकाई के रूप में प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक कोशिका के बारे में सबसे ज़्यादा पहले पढ़ना है। देखिए कोशिका के प्रकार, दो तरह की कोशिका होती है आपकी, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक कोशिका। तो इनके बारे में पढ़ना है, पढ़ना है इन सब के बारे में आपको। सेल वॉल के बारे में पढ़ना है, सेल मेम्ब्रेन कोशिका के क्या किस किस की बनी होती है, सेल वॉल होता है, सेल मेम्ब्रेन होती है, न्यूक्लियॉइड होता है, न्यूक्लियस होता है, साइटोप्लाज्म होता है। ठीक है, तो ये सब आपको पढ़ना है। और इसमें यहाँ पे कोशिका अंग, कोशिका अंग कौन कौन से हैं आपको ये पता होना चाहिए। Endoplasmic reticulum, Golgi, lysosome, mitochondria, रिक्तिका, पौधों में लवक, जंतुओं में, ये सब भी आपको पढ़ना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसमें। सबसे पहले यही जो जीव है आपकी, जीव जो है एक कोशिका जीव होते हैं, जैसे अमीबा, पैरामीशियम हो गया, बहुकोशिका जिसमें बहुत सारी कोशिका होती है, तो मनुष्य, गाय, पेड़ एटसेट्रा ये सब हो गया। ये लाइन आप देख लीजिएगा, सभी जी, ज, सभी जीव सूक्ष्म इकाइयों के बने होते हैं जिन्हें हम कोशिका कहते हैं। सभी जीवों की संरचनात्मक व कार्यात्मक इकाई क्या होती है, सेल होती है। ये एक नंबर में पूछा जा सकता है कि रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई कौन सी है, तो आप कहेंगे सेल है। कोशिका का आकार, आकृति व संगठन का अध्याय साइटोलॉजी, साइटोलॉजी कहलाता है। आप इतना ही इसमें से देख लीजिएगा। ठीक है, सभी पौधे और जीव कोशिका के बने होते हैं। कोशिका जीवन की मूल इकाई है। सभी कोशिकाएं पूर्व निर्मित कोशिकाओं से पैदा होती है। वायरस कोशिका सिद्धांत का अपवास है या अपवाद है। अब यहाँ देखिए, ये एक कोशिका जीव और बहुकोशिका जीव के आपके अंतर दिए बताए हुए हैं कि एक कोशिका जीव जो होती है, यहाँ पे देखिए एक कोशिका ही होती है, एक कोशिका होती है, अधिक मात्रा में बहुत सारी कोशिका होती है। कोशिका के सभी कार्य एक कोशिका द्वारा किए जाते हैं। ये विभिन्न कोशिका अलग अलग काम करती हैं। इसमें कार्य का विभाजन नहीं होता है, इसमें होता है। तो डिफरेंस आप देख लीजिएगा, इसकी आयु छोटी होती है, इसकी लंबी होती है। इसके बाद आपको जो करना है, प्रयोग मेन जो है आपका ये अंतर स्पष्ट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में हर बार पूछा जाता है। प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक जो आपकी कोशिका है उनमें अंतर पूछा जाता है। तो ये आकार में छोटी होती है, ये बहुत बड़ी होती है। इसमें देखिए कोशिका का केंद्रीय भाग होता है न्यूक्लियोइड, और भाग इसमें झिल्ली द्वार होता है। झिल्ली से बाहर नहीं ढका होता है, ये झिल्ली से ढका होता है। केंद्रक उपस्थित होता है, केंद्रक होता है यानी कि सेंटर होता है, इसमें नहीं होता है। इसे आप देख लीजिएगा। इसमें बडिंग एग्जाम्पल हो गया और इसमें माइटोसिस, मियोसिस। ये एक कोशिका जीवाणु होता है और ये बहुकोशिक है, ठीक है, एक भी और बहुकोशिक भी। तो ये आप ज़रूर कर लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपका। तो ये टॉपिक कंप्लीट हुआ। इसके बाद जो है आपका है बहुकोशिकीय जीव कोशिका झिल्ली।
फिर ये आपको देखना है जो ये आपका कोशिका, कोशिकाओं को विभिन्न आकार व आकार व आकृति होते हैं, ठीक है। कोई लंबी होती है, कोई स्तंभाकार होती है, डिस्क की होती है, ये अलग अलग शेप्स आपकी बता रखी है। इसके बाद आपको हर टॉपिक थोड़ा थोड़ा पढ़ना है। कोशिका आकार आपको पढ़ना है। इसके बाद कोशिका के भाग, जो कोशिका के भाग होते हैं वो कौन कौन से तीन भाग होते हैं, सेल मेम्ब्रेन, न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म। तो ये तीन मेम्ब्रेन के बारे में पढ़ना है। कोशिका झिल्ली जो है आपकी, ये देखिए डायग्राम भी बनाया हुआ है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, एग्जाम्पल डायग्राम भी बनाने के लिए पूछा जाता है, तो ये सब आप पढ़ लीजिएगा अच्छे से, इसके बारे में बताया हुआ है। प्लाज्मा झिल्ली, प्लाज्मा के प्लाज्मा के कार्य भी बताए हुए हैं आपको। प्लाज्मा झिल्ली ये पढ़ लीजिएगा, ये आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, वसरण और परासरण। इसके बाद आपको पढ़ना है ये विलयन, विलयन का ज़रूर पढ़ना है, आइसोटोनिक, हाइपोटोनिक, हाइपरटोनिक और हाइपोटोनिक। तो आइसोटोनिक क्या होता है, जब कोशिका के अंदर व बाहर की सांद्रता समान होती है, यानी कि ये देखिए ये आपकी कोशिका है और ये बाहर की जगह है, तो यहाँ और यहाँ दोनों की जब सांद्रता सेम होगी तो आप कहेंगे आइसोटोनिक है। हाइपोटोनिक अति परासरण जब आप कब कहेंगे, यदि कोशिका के अंदर की सांद्रता बाह्य द्रव्य की सांद्रता से अधिक है, ये वाला जो है ये आपका ज़्यादा है, ठीक है, और ये कम है, तो ये आपका क्या कहेगा, अति परासरण। अगर उल्टा हो जाता है, ये कम हो जाता है और ये ज़्यादा हो जाता है, तो आपका क्या कहा जाएगा, अल्प परासरण। ये तीनों आप पढ़ लीजिएगा। ये देखिए हाइपरटोनिक, आइसोटोनिक और इनके ये इन्होंने बता रखे हैं, एग्जाम्पल भी इन्होंने ये डायग्राम के साथ से समझाए हैं। फिर आपको कोशिका भित्ति भी पढ़ना है, कोशिका भित्ति क्या है उसके बारे में देख लीजिएगा आप, ये डायग्राम भी दिया हुआ है। कोशिका भित्ति के कार्य भी देख लीजिएगा, केंद्र के बारे में भी आपको पढ़ना है, ये सब पढ़ना है केंद्र के बारे में। केंद्र के कार्य भी दिए हुए हैं, ये फाइनल एग्जाम में पूछा जाता है हर किसी के कार्य। फिर कोशिका द्रव्य क्या होती है वो भी आप देख लीजिएगा। गोल्जी उपकरण ये ये भी बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो ये आप देख लीजिएगा। इसके ये कार्य भी आपको बता रखे हैं। इसके बाद माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ लेना। माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस कहते हैं, ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि पावर हाउस कौन कहलाता है, माइटोकॉन्ड्रिया कहलाता है। इसके बाद माइटोकॉन्ड्रिया के काम भी दिए हुए हैं। इसके बाद आपको राइबोसोम भी पढ़ना है, ठीक है। राइबोसोम के बाद आपको एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ये कार्य दे रखे हैं, ठीक है। ये क्लोरोप्लास्ट के बारे में भी पढ़ना है आपको। क्लोरोप्लास्ट हो गया, देखिए लवक जो होता है, प्लास्टिड होते हैं तीन तरह के, ल्यूकोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट और क्लोरोप्लास्ट। इससे लाल कलर मिलता है, इससे हरा कलर मिलता है, इससे सफ़ेद कलर मिलता है। तो ये आप देख लीजिएगा, यहाँ से पढ़ लीजिएगा। रिक्तिका, रिक्तिका वैक्यूल, इसके बारे में भी पूछा जाता है, इसे भी आप पढ़ेंगे, ये भी आपके सिलेबस में है। इसके बाद लाइसोसोम, लाइसोसोम भी बहुत पूछा जाता है, ठीक है। तो लाइसोसोम ये हो गया, इसका कार्य क्या है, कोशिका को साफ कर, साफ रखना है, ठीक है। और लाइसोसोम को हम आत्मघाती थैली कहते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि आत्मघाती थैली किसे कहते हैं, लाइसोसोम को कहते हैं। जैसे माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस कहते थे, वैसे ये प्लांट सेल और एनिमल सेल में डिफरेंस है, ये वैसे है नहीं अभी आपका।
तो यहाँ ये चैप्टर आपका फिनिश होता है। तो हम नेक्स्ट चैप्टर पढ़ते हैं। अब आपका जो है चैप्टर एट है गति। तो गति में देखिए, गति में आपको ये एक नज़र बता रखी है इन्होंने, भौतिक अवस्था, विराम अवस्था, गतिज अवस्था। तो ये आपको पता होनी चाहिए। विरामा विराम अवस्था मतलब रुकी हुई चीज़, स्थिति में कोई बदलाव नहीं होता, गतिज में लगातार बदलाव होता रहता है। तो अब इसमें मेन चीज़ जो आपको पढ़नी है, ये देखिए बेसिक दिया हुआ है इसमें, पर आपको जो मेन चीज़ पढ़नी है, आपको दूरी तथा विस्थापन पढ़ना है, ठीक है। ये देखिए दूरी और विस्थापन, ये आपको पढ़ना है। वेग भी आपको पढ़ना है, इसमें दिया नहीं है, तो चलिए देख लेते हैं हम यहाँ से ही। दूरी क्या है, यहाँ से देखिए, ये आपको दूरी पढ़ना है, विस्थापन पढ़ना है, वेग भी आपको पढ़ना है, ठीक है, समान और असमान गति भी पढ़ना है, त्वरण गति भी पढ़ना है। तो दूरी आपको पता है, चला गया वास्तविक पथ, रेखीय पथ, वृत्ताकार पथ। विस्थापन क्या होता है, प्रारंभिक और अंतिम स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी, ठीक है, ये जगह है और ये है आपके इसके बीच की दूरी विस्थापन कहलाएगी। तो चलिए आप हम स्टार्ट कर देते हैं यहाँ से। देखिए गति के तीन समीकरण हैं, ये आपको पता होने चाहिए। पहला समीकरण ये है, सेकंड और ये थर्ड। तो v आपका अंतिम वेग होता है, u आरंभिक वेग होता है, a त्वरण होता है, t समय होता है और s आपकी दूरी होती है। विराम अवस्था आपको पता ही है, कोई चीज़ जब रुकी हुई है वो गतिज अवस्था चल रही है, ठीक है। अगतिज अवस्था के प्रारूप क्या हैं, वृत्तीय गति, रेखीय गति और कंपन गति। वृत्तीय मतलब गोल सर्कल में चलना, रेखीय गति सीधा चलना, कंपन मतलब दोलन, ऐसे करते हुए आगे पीछे आगे पीछे करते हुए पहुंचना, ये तीन तरह की गति है। चलिए आपको फर्स्ट जो मेन पढ़ना है दूरी तथा विस्थापन पढ़ना है। तो यहाँ देखिए बेटा, ये कोई ए पॉइंट है और ये आपका बी पॉइंट है। मान लीजिए आपका ये आपका हो गया घर और ये आपका हो गया स्कूल, ठीक है। तो आपका एक रास्ता है जो आप सीधे यहाँ से ऐसे जा सकते हैं स्कूल पहुँचने के लिए, और एक रास्ता है जो बहुत घूम घाम के आप यहाँ पे पहुँचेंगे। तो यहाँ पे जो छोटा, जहाँ आपको कम टाइम लगा, जो आपका छोटा रास्ता था वो ये था, सीधा वाला रास्ता, ठीक है। तो ये जो सीधा रास्ता है ये आपकी न्यूनतम दूरी है, सबसे कम दूरी है, तो ये हमारा क्या कहलाएगा, विस्थापन कहलाएगा, ठीक है। यहाँ से यहाँ पहुँचने में जो टाइम लगा, ये जो कम दूरी आपने ली है वो आपकी क्या कहलाएगी, न्यूनतम दूरी। वह वास्तविक पथ जो वस्तु द्वारा चला गया है दूरी। देखिए ये भी दूरी है और ये भी दूरी है, हैं दोनों दूरी, लेकिन ये जो न्यूनतम दूरी है यानी कि कम वाली दूरी है, तो ये आपकी क्या हो जाएगी, विस्थापन कहलाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, ये विस्थापन के बारे में बताया हुआ है सब कुछ, यहाँ से पढ़ लीजिएगा। दूरी के लिए विस्थापन का देखिए, किसी प्रारंभिक एवं अंतिम स्थिति के बीच न्यूनतम दूरी को मापन कहते हैं। विस्थापन एक सदिश राशि है, सदिश और अदिश आपको पता होना चाहिए कि इसमें मापन और दिशा दोनों होती हैं, जिसमें उसको हम सदिश राशि कहते हैं, ठीक है। ये एग्जाम्पल दे रखा है, चलिए ये देखिए, दूरी और विस्थापन में अंतर, ये आप देख लीजिएगा, ये भी आता है, दूरी और विस्थापन में अंतर भी हो जाएगा। अदिश राशि है, ये सदिश राशि है, ये ज़ीरो नहीं हो सकती है, ये शून्य हो सकती है। चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद जो है ये आपके देखिए छोटे छोटे से क्वेश्चंस दे रखे हैं। एक समान गति और असमान गति, ये भी आपको करना है। एक समान गति का मतलब क्या हुआ, यदि कोई वस्तु बराबर दूरी बराबर समय में पूरी करे तो वह क्या कहलाएगी, समान गति कहलाएगी। यदि कोई अलग अलग दूरी अलग अलग समय में पूरी करे तो वह क्या कहलाएगी, असमान गति कहलाएगी कहलाएगी। तो बेटा ये ग्राफ भी दे रखे हैं साथ में। असमान जो गति होती है वो दो तरह की होती है, त्वरण गति और मंदन गति। यदि वस्तु की गति समय के साथ लगातार बढ़ती है तो त्वरण कहलाती है, और लगातार घटती है तो वो क्या कहलाती है, मंदन। मंदन का मतलब कम होना, ठीक है। फिर हमें चाल भी पढ़ना है, तो चाल देखिए, चाल नहीं है आपके में, वेग है। वेग क्या है, दिशा के एक साथ चलने को मापन को वेग कहते हैं। वेग का फॉर्मूला होता है विस्थापन अपॉन में समय, ये एक सदिश राशि होती है। अब देखिए जो औसत चाल है, औसत चाल क्या होता है, कुल विस्थापन अपॉन में कुल लिया गया समय, तो ये आपका फॉर्मूला है। ऐसे ही औसत वेग का फॉर्मूला होता है कुल विस्थापन अपॉन में कुल समय। तो इस इस पे बेस्ड क्वेश्चन न्यूमेरिकल आपके आते हैं। तो ये देखिए v is equal to U plus U plus V upon में टू हो गया। इसकी यूनिट क्या होती है, मीटर पर सेकेंड होती है। तो वेग का फॉर्मूला आप देखिए, जैसे ये इसमें तो खैर आपसे औसत चाल पूछा गया है, पर वेग का होगा तो हम वेग का भी कोई क्वेश्चन देखते हैं। आपसे फिर त्वरण पूछा है, त्वरण आपको देखना है। असमान गति की स्थिति, यदि लगातार वेग बढ़ रहा है तो त्वरण होता है। वेग की समय के साथ परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं, यानी कि लगातार समय के साथ साथ उसकी गति भी बढ़ रही है तो त्वरण। तो ये देखिए वेग में परिवर्तन अपॉन में समय, यानी कि v माइनस यू अपॉन में टी, ये आपका फॉर्मूला हो जाएगा त्वरण निकालने का। मंदन है ये, देखिए मंदन तो आपको करना नहीं है फिलहाल। चलिए देखिए ये क्वेश्चन दे रखा है, तो देखिए त्वरण के लिए देखते हैं त्वरण कैसे निकालते हैं। कोई मोटर कार अपने वेग को 40 किलोमीटर प्रति घंटा से 60 किलोमीटर कर देती है, यानी कि उसकी स्टार्टिंग में स्पीड 40 थी, बाद में कितनी हो गई, 60 हो गई। पाँच सेकंड में बढ़ा देती है, टाइम आपका पाँच सेकंड हो गया, त्वरण निकालना है, बहुत ईजी है। देखिए ये तो पहले एम एम प्रति घंटा दिया हुआ है, इसे हम पहले मीटर पर सेकंड में बनाएंगे तो इसको हज़ार से गुणा करेंगे, छत्तीस सौ से भाग करेंगे, तो हमने दोनों मीटर पर सेकंड में चेंज कर लिए। अब हमने फॉर्मूला देखा था v माइनस यू अपॉन में टी, तो बस आपको पता है v हमारा ये है, u हमारा ये है, t हमारा पाँच है, सॉल्व कर लेंगे। अब जो ग्राफ है, ग्राफ भी आएगा आपके में, तो ग्राफ में देखिए आपको ग्राफ जो करने हैं, तो ग्राफ आपके उसमें बुक में बहुत सारे दिए हुए हैं, लेकिन फिलहाल जो आपके इस, इस मिड टर्म के लिए वेग समय ग्राफ बोला गया है, वेग समय जो ग्राफ है वो आपको देखना है, ठीक है। तो वेग समय ग्राफ अपने यानी कि हम इसको क्या कहते हैं, वेलोसिटी अपॉन में टाइम, ये ग्राफ होता है। समान गति के लिए असमान गति के लिए अलग अलग होता है। तो ये इसकी कैलकुलेशन दे रखी है कि कैसे करना है, ये आप यहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये आप यहाँ से देख लीजिएगा। फिर असमान, समान के लिए तो ऐसा ग्राफ बनेगा, स्ट्रेट जाएगा, समान जा रहा है, असमान के लिए ये जाएगा, ठीक है। तो ग्राफ देख लीजिएगा। ग्राफ के बाद इसके बाद विराम अवस्था यानी कि ये रुका हुआ है। तो ये तीनों आप ग्राफ, समान मंदित गति, समान मंदित गति मतलब धीरे धीरे कमी, स्पीड क्या हो रही है, कम हो रही है, देखो धीरे धीरे कम होती जा रही है। तो ये सब आप देख लीजिएगा। चार ग्राफ हो गए आपके। असमान मंदित गति का भी दिया हुआ है इसी में, तो ये ग्राफ आप देख लीजिएगा, ग्राफ एक एक नंबर में बनाने के लिए भी आ जाते हैं और क्वेश्चन ये प्रूव करने के लिए भी आ जाता है वैसे, ठीक है। तो ये आप यहाँ से देख लीजिएगा। इसके बाद आपके गति के समीकरण भी दिए गए हैं। ग्राफिक विधि द्वारा गति के समीकरण का निरूपण, यानी कि आपको गति के समीकरण निकालने ही पड़ेंगे, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखिए ग्राफिक विधि द्वारा प्रथम समीकरण, पहला समीकरण है ये, या इसको तो आप रट ही लीजिए, फर्स्ट समीकरण जो है, ठीक है, गति का समीकरण, तो ये आपका यहाँ से ये सॉल्व कर रखा है, ये आपको अच्छे से आना चाहिए, आपकी वर्कशीट में भी दिया हुआ था। तो देखिए फर्स्ट समीकरण हमारा होता है v is equal to U plus A T, first समीकरण हो गया। फिर ये आपका सेकंड समीकरण है, आप यहाँ से देख लीजिएगा, ये ग्राफ बना के इसके बाद पूरी कैलकुलेशन दे रखी है इन्होंने। तो यहाँ से आपका समीकरण second u into T plus half A T square complete हो गया। फिर आपका थर्ड समीकरण है v square is equal to U square plus two A S, तो ये देखिए यहाँ से ये सॉल्व कर रखा है इन्होंने, ये देखिए, ठीक है। इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं आपके, तो ये आप क्वेश्चन देख लीजिए। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखिए अंतिम वेग यानी कि v निकालना है आपको, u आपको दे रखा, देखिए एक मोटर साइकिल मोटर कार विराम अवस्था से चल रही है, तो स्टार्टिंग में उसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, स्पीड कुछ भी नहीं है उसकी, तो जीरो ले लिया, चलकर 0.1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के त्वरण से, तो त्वरण आपको दे रखा है 0 पॉइंट, यानी कि ए आपको दिया है 0.1 दे रखा है, टाइम चार मिनट दे रखे हैं, तो हम उसे सेकंड में चेंज कर लेंगे, वी आपको निकालना है, v is equal to U plus A T में पुट कर दीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा। तो ये देखिए बहुत सारे क्वेश्चन दे रखे हैं, तो आप यहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके बाद आपको वृत्तीय गति भी देखना है, तो एक समान वृत्तीय गति क्या करना है इसमें, इसमें ज़्यादा तो नहीं पढ़ना है, पर आपको पता होना चाहिए वृत्तीय गति मतलब सर्कुलर गति। यदि कोई वस्तु वृत्तीय पथ में एक समान गति से विचरण करती है तो ऐसी गति को एक समान वृत्तीय वृत्तीय गति कहते हैं। तो इतना आप ध्यान रख लीजिएगा। फिलहाल फॉर्मूला भी देख सकते हैं। तो यहाँ ये चैप्टर आपका कंप्लीट होता है। दो तीन चीज़ें ही हैं जो आपको करनी है, आपको वेग करना है, ग्राफ करना है, ग्राफ में भी सारे ग्राफ नहीं करने हैं, दूरी विस्थापन करना है, वेग करना है, रेखे समान असमान गति करना है, त्वरण करना है, समान गति त्वरित गति करना है, समय तथा वेग का ग्राफ करना है, ठीक है, और तीनों समीकरण जो ग्राफ से निकालना है आपको वो करना है। चलिए नेक्स्ट चैप्टर अब हमारा है नाइन चैप्टर नाइन देखते हैं। तो ये देखिए आपका चैप्टर नाइन है बल तथा गति के नियम। इसमें भी आपको बल और गति के बारे में पढ़ना है, सब कुछ नहीं पढ़ना है, मिड टर्म के लिए सिलेक्टेड चीज़ें ही पढ़नी है, तो आप पूरी बुक लेके मत बैठिएगा। तो बल तथा गति के आपको नियम करने हैं। बल आपका क्या होता है, बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणा त्वरण, F is equal to M A, ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। न्यूटन गति के नियम, तीन नियम हैं जो आपको पढ़ने हैं।
बल जो होता है संतुलित और असंतुलित होता है। आपको न्यूटन गति के तीन नियम पढ़ने हैं, गति का प्रथम नियम, द्वितीय नियम और तीसरा नियम। ठीक है, पहले नियम में आपका जड़त्व और द्रव्यमान आता है, ये भी आपको पढ़ना है। तो ये तीन चीज़ें, चार चीज़ें आपको पढ़नी है। चलिए फिर संवेग संरक्षण का नियम है, ये भी आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। चलिए आप देख लेते हैं थोड़ा डिटेल में। बेटा देखो आपको बल, बल क्या है, ये किसी भी कार्य को करने में आपकी मदद करता है, तो ये आपका बल हो गया। ये आप पढ़ लीजिए, यहाँ दे रखे हैं, दरवाजे को खोल दिया आपने, धक्का दे दिया, तो आपने वहाँ पे क्या किया है, बल लगाया है। ठीक है, बल का प्रभाव क्या हो सकता है, कोई वस्तु रुकी हुई है, अगर आपने फोर्स लगाया तो वो चल सकती है, चल रही है, अगर आपने फोर्स लगाया तो वो रुक सकती है। तो ये सारे एग्जाम्पल दिए हुए हैं, आप एग्जाम्पल देख लीजिएगा। बल दो प्रकार के होते हैं, संतुलित और असंतुलित। संतुलित बल कौन से होते हैं, जब वे एक दूसरे को निष्प्रभावी करते हैं और उनका परिणाम जीरो होता है। जैसे रस्सा खींचते हैं, ठीक है, रस्सा खींचा, इस टीम ने खींचा, इस टीम ने खींचा, दोनों ने बराबर बल लगाया तो रस्सा अपनी जगह से हिला ही नहीं, तो वो क्या हो गया, संतुलित बल हो गया। इसके असंतुलित, असंतुलित पता ही है, एक तरफ से फोर्स ज़्यादा लग जाएगा। तो ये सारे एग्जाम्पल वो दे रखे हैं, आप पढ़ लीजिएगा। अब गति के नियम आपको मोस्टली पढ़ने हैं। गति का देखिए, न्यूटन के गति के नियम आपको पढ़ने हैं। तो सबसे पहले है आपका जड़त्व का नियम, पहला नियम, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है गति, ये तीन नियम। तो पहला नियम क्या कहता है, न्यूटन की गति के प्रथम नियम के अनुसार यदि कोई वस्तु अपनी विराम अवस्था या एक समान रैखिक गति की अवस्था में है तब तक बनी रहती है जब तक उस पर कोई बल ना लगे। यानी कि कोई वस्तु यहाँ रखी है, ठीक है, अगर वो एक ही जगह रखी है, जब तक आप इसे फोर्स नहीं लगाएंगे तो ये तो यहीं रखी रहेगी ना। अगर कोई वस्तु चल रही है तो उसे आप रोकने के लिए फोर्स नहीं लगाएंगे तो वो चलती रहेगी। तो ये आपका हो गया पहला नियम, जड़त्व का पहला नियम। ठीक है, ये एग्जाम्पल भी दे रखा है, आप एग्जाम्पल यहाँ से पढ़ लीजिएगा। दैनिक जीवन में न्यूटन की गति का नियम एग्जाम्पल पूछे जाते हैं, तो ये आप एग्जाम्पल ज़रूर पढ़ लीजिएगा, यहाँ से आप देख लीजिएगा। ठीक है, चार पांच एग्जाम्पल दे रखे हैं, बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं कि भाई बस में जब ब्रेक लगा तो हम किधर गिरे या जो भी है। इसके बाद आपका जड़त्व और द्रव द्रव्यमान, ये दो चीज़ें भी आपको बहुत अच्छे से पढ़नी है। जड़त्व क्या है, जड़त्व किसी वस्तु का वह गुण है जिसके कारण वह अपनी विराम अवस्था अथवा एक समान गति की अवस्था में परिवर्तन का प्रतिरोध करती है। यानी कि कोई वस्तु यहाँ रखी है, आपने इसको धक्का दिया तो क्या होगा, ये जो वस्तु है ये फोर्स लगाएगी, इस इसका अपोजिट फोर्स लगाएगी और कोशिश करेगी यहीं रुकने की, तो इसको हम कहते हैं जड़त्व। ठीक है, तो यहाँ पे एग्जाम्पल आप पढ़ लीजिएगा। अब आप देखिए द्रव्यमान क्या है, द्रव्यमान किसी वस्तु के जड़त्व की माप है, इसको मापना हमारा क्या कहलाता है, द्रव्यमान कहलाता है। तो ये सब एग्जाम्पल हैं, आप पढ़ लीजिएगा। फिर देखिए आपको संवेग जो है, संवेग आपको पढ़ना है, मोमेंटम क्या होता है, किसी वस्तु की सहमति गति की कुल मात्रा को संवेग कहते हैं। इसको हम पी से लिखते हैं और ये किसका गुणनफल होता है, द्रव्यमान और संवेग का गुणनफल होता है, यानी कि P is equal to M into V आपका फॉर्मूला होता है। P is equal to M into V ये आपका फॉर्मूला होता है। देखिए एग्जाम्पल भी दे रखे हैं, जब भी हम पत्थर कंकड़ या किसी को अपनी वस्तु को फेंक कर मारने से व्यक्ति घायल हो जाता है, क्यों हो जाता है? क्योंकि उसका वस्तु का जो संवेग होता है बहुत ज़्यादा होता है, तभी चोट लगती है। तो ये एग्जाम्पल हैं, देख लीजिए। बंदूक की गोली वाला भी पूछा जाता है, आप यहाँ से पढ़ लीजिएगा अच्छे से, इतना टाइम नहीं है, मैं बस ऐसे ही रफली आपको बता रही हूँ। संवेग, द्रव्यमान और वेग, ये तीनों चीज़ें पढ़नी है आपको। संवेग किसी वस्तु के द्रव्यमान और वेग का गुणनफल है, तो P is equal to M into V, यहाँ से आप पढ़ लीजिएगा। आप देखिए संवेग, किसी वस्तु का संवेग अगर वस्तु विराम अवस्था में यानी कि रुकी हुई है तो उसका जो संवेग है वो क्या कहलाएगा, संवेग क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, संवेग की इकाई आपकी क्या होती है, किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, ये आपकी यूनिट हो गई। अब देखिए संवेग पे आधारित एक थोड़े से क्वेश्चन है, तो यहाँ पे आप देख लीजिएगा। फॉर एग्जांपल चलिए मैं समझा देती हूँ। द्रव्यमान दे रखा है यानी कि एम दे रखा है और उसको वेग दे रखा है, वी आपको दे रखा है, आपको पी निकालना है, तो पी क्या होता है हमारा एम इंटू वी, तो आप मल्टीप्लाई कर देंगे आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये सारे एग्जाम्पल दे रखे हैं। अब है दूसरा नियम। दूसरा नियम क्या कहता है न्यूटन का, न्यूटन की गति के दूसरे नियम के अनुसार यदि किसी वस्तु के संवेग के परिवर्तन की दर उस पर लगाने वाले असंतुलित बल के समानुपातिक होती है, यानी कि देखिए इन्होंने सॉल्व करके यहाँ देखा है आपका बेसिक फॉर्मूला क्या बनेगा, आपका फॉर्मूला बनेगा संवेग में परिवर्तन की दर आपका M V minus U upon में टी होता है। तो फाइनल फॉर्मूला जो आपका बनता है F is equal to M A होता है। ठीक है, F is equal to M A, ये आपका सेकेंड फॉर्मूला सेकेंड होता है। और बल का मात्रक क्या होता है हमारा, हमें पता ही है, किलोग्राम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। अब ये इसके इससे रिलेटेड क्वेश्चन दे रखे हैं, न्यूटन को परिभाषित कीजिए, ये भी आ जाता है न्यूटन। ठीक है, हमने न्यूटन फर्स्ट वो पढ़ लिया, सेकंड पढ़ लिया, ये देखिए एग्जाम्पल भी दे रखे हैं। अब तीसरा नियम कलरफुल नहीं दिया, ये देखिए न्यूटन की गति का तीसरा नियम। तीसरा नियम क्या कहता है, किसी भी क्रिया के लिए ठीक उसके बराबर लेकिन विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। इस प्रकार क्रिया और प्रतिक्रिया में बल परि, परिमाण में बराबर लेकिन दिशा में एक दूसरे के विपरीत होता है। इनकी ये कोई वस्तु है, यहाँ से एक फोर्स लग रहा है, यहाँ से फोर्स लग रहा है, तो ये जो फोर्स है ये बराबर लगता है। ठीक है, विपरीत दिशा में प्रति प्रतिक्रिया करता है और बल परि, परिमाण में बराबर होता है। तो ये आपको पता होना चाहिए। जैसे देखिए एग्जाम्पल भी पूछा जाता है, सड़क पर चलना, अगर आप जब सड़क पे चल रहे हैं, ठीक है, तो क्या होगा, जब आप तो इधर चल रहे हैं लेकिन आप जो रोड है वो आपके पैर पे फोर्स इस साइड में लगाती है, ठीक है। आपका फोर्स ज़्यादा होता है तो इसलिए आप चल पाते हैं। नाव, नाव में देखिए, नाव में क्या होता है, पानी इस साइड में आ रहा होता है और इसी साइड में वो गोता उससे चलाते हैं, तो क्या होता है, फोर्स इस साइड में होता है, लेकिन हम फोर्स, पानी का फोर्स इधर होता है और हम इसी साइड में इसको चला रहे होते हैं, ठीक है, अपोजिट साइड में। नाव से उतरने पर नाव का पीछा होना, तो ये हम उतरे, हमारे पैर का फोर्स होता है तो ये हम आगे हो रहे होते हैं, पैर का फोर्स पीछे होता है, तो ये आप देख लीजिएगा। बंदूक का हो गया, गोली निकलने का। फिर आपको करना है संवेग संरक्षण का नियम, तो इसमें संरक्षण का मतलब ही क्या हो गया, बचाना, ठीक है। इसमें आपको पूरा सब कुछ नहीं करना है, इसमें सिर्फ डिटेल में नहीं जाना है, इसका सिर्फ आपको बेसिक पता होना चाहिए कि इसका मतलब क्या है, ठीक है। तो संवेग का संरक्षण का मतलब होता है संरक्षित। देखिए, यदि किसी समूह में वस्तु एक दूसरे पर बल लगा रही हैं, अर्थात पारस्परिक क्रिया कर रही हैं, तो पारस्परिक क्रिया के पहले और पारस्परिक क्रिया के बाद उनका कुल संवेग संरक्षित रहता है। यानी कि देखिए, दो वस्तुएं हैं, ठीक है, इनके अंदर कुछ संवेग है, अब वो फिर एक दूसरे से टकराई तो उसके बाद भी इनका संवेग सेम रहेगा। आपको सिर्फ इतना ही जानना है यहाँ तक, इसके आगे जो आपका ये डिटेल है ये आपको नहीं करनी है, ठीक है। ये आपका फिलहाल मिड टर्म के लिए हट चुका है, तो सिर्फ आपको ही पता होना चाहिए कि ये क्या है। अब आपका चैप्टर रहता है थर्टीन, थर्टीन देख लेते हैं। ये है आपका चैप्टर थर्टीन, हम बीमार क्यों होते हैं। इसमें देखिए, इसमें भी आपको सब कुछ बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है, कुछ कुछ चीज़ें पढ़नी है। स्वास्थ्य आपको पता है भाई, व्यक्ति तथा सामुदायिक समस्याएं होती हैं स्वास्थ्य की, ये इसको प्रभावित करता है। जैसे रोग है, रोग, ठीक है, इसके प्रकार हैं आपके तीव्र रोग, ये सब भी नहीं पढ़ना है। आंतरिक कारक, ठीक है, तो इसमें आपको कुछ चीज़ें ही पढ़नी है, तो मैं आपको बता देती हूँ यहाँ से। सबसे पहले जो आपको पढ़ना है, स्वास्थ्य क्या है, ठीक है। तो स्वास्थ्य क्या है, किसी व्यक्ति की सामान्य शारीरिक एवं मानसिक अवस्था ही उसका क्या कहलाता है, स्वास्थ्य कहलाता है, ठीक है। ये छोटी सी चीज़ पता होनी चाहिए। सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाते हैं। अच्छे स्वास्थ्य के लिए भाई क्या होना चाहिए, ये चार पॉइंट देख लीजिएगा आप। अब जो अच्छा स्वास्थ्य है, स्वास्थ्य को क्या चीज़ें जो हैं वो आपकी प्रभावित करती हैं, कैसे प्रभावित करती हैं, तो ये आप देख लीजिएगा। ये, ये भी इतना खास नहीं है जो आपके में आएगा, जो जो चीज़ें मैं बता देती हूँ आपको। रोग, रोग भी आपको आएगा, स्वास्थ्य और साथ में क्या आएगा, रोग। तो रोग भाई किस तरह के रोग दिखाई देते हैं, जब व्यक्ति को कोई रोग होता है तो शरीर का एक या अधिक अंगों का कार्य और रंग रूप खराब हो जाता है, ठीक है। तो ये इसके लक्षण है, ये आप पढ़ लीजिएगा। रोग के लक्षण, रोग के चिन्ह, रोग के बारे में पढ़ लीजिएगा। इसके रोगों के कारण क्या क्या कारण हो सकते हैं, वायरस इन सब चीज़ों से हो सकता है, कुपोषण, खाने की कमी से, अनुवांशिक यानी कि हमारे पेरेंट्स को हो कोई बीमारी वो हमें भी हो जाती है, प्रदूषण से, टीकाकरण, अगर टीका नहीं लगाया तो उसकी वजह से भी रोग हो सकते हैं। अब आपको रोगों के प्रकार भी पढ़ने हैं, ठीक है।
तो भाई तीव्र रोग कौन से होते हैं? वे रोग जो कम समय के लिए होते हैं, जैसे सर्दी खांसी। दीर्घकालीन जो बहुत लंबे टाइम के लिए होते हैं। फिर आपको करना है संक्रामक रोग और असंक्रामक रोग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दो चीज़ें तो आपको करनी है। ये कौन से होते हैं? रोगाणु या सूक्ष्मजीवों द्वारा होने वाले रोगों को संक्रामक रोग कहते हैं और ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल जाते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल है बैक्टीरिया, फंजाई। असंक्रामक कौन से होते हैं? ये रोग पीड़ित व्यक्ति तक ही सीमित रहते हैं, दूसरे में नहीं फैल पाते हैं। चलिए अब यहाँ पे देखिए, ये जन्मजात रोग जो जन्म से ही होते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट है आपका ये संक्रामक रोग और असंक्रामक रोग में अंतर स्पष्ट करना, ये आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए। ठीक है, ये स्वस्थ व्यक्ति में फैलता है, ये नहीं फैल सकता है, ये रोगाणु द्वारा होता है, ये जीवाणु रोगाणु को छोड़ के और चीज़ों से होता है, ये धीरे धीरे पूरे समुदाय में फैल सकता है, ये नहीं फैलता है। एग्जाम्पल भी दे रखे हैं, ये सब आप देख लीजिएगा। इसके बाद रोगाणु भी आपको पता होना चाहिए। रोगाणु क्या होते हैं भाई? जिनसे बीमारी और संक्रमण पैदा करने वाले सूक्ष्म जीव होते हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं? रोगाणु या फिर संक्रामक कारक भी कहते हैं। देखिए रोग फैलने के जो साधन है वो क्या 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 साधन है, कैसे कैसे बीमारियां फैलती हैं, तो आप देख लिए वायु द्वारा फैलती हैं, ठीक है, जल और भोजन द्वारा फैलती हैं। यहाँ से देखिए संक्रामक रोग पीड़ित व्यक्ति के संपर्क में आने से स्वस्थ व्यक्ति में फैल जाते हैं। सूक्ष्म जीव या संक्रामक कारक हमारे शरीर में निम्न साधनों द्वारा प्रवेश करते हैं, जैसे वायु, भोजन, जल, रोगवाहक और ये सब देख लीजिएगा। ठीक है, तो यानी कि बेसिकली आपको देखना है कि सूक्ष्म जीव के कारण ही हमें बीमारियां होती हैं, रोग हमारे फैलते हैं, जल और खाने से फैलते हैं, रोगवाहक द्वारा फैलते हैं और वायु द्वारा फैलते हैं। इसके बाद देखिए आपको बेसिकली क्या करना है इस टर्म के लिए, मिड टर्म के लिए बता रही हूँ मैं। तो आपको इसके उपचार, रोग हो गए, अब रोग के भाई उपचार के नियम आपको पढ़ने पड़ेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये आपको करना ही करना है। इसके दो नियम हैं, रोग के लक्षणों को कम कर, कर सकते हैं या फिर क्या कर सकते हैं, रोगाणु को मार सकते हैं, यानी कि जिनसे हमें बीमारी हो रही है उसको हम मार सकते हैं या फिर हम अपना इलाज कर सकते हैं कि बीमारी कम हो। तो ये आप देख लीजिएगा रोगों के लक्षण को कम करने के तरीके क्या क्या हैं भाई। पहले तो उसको दवाई दी जाती है, ठीक है, लक्षण दूर करने के लिए, जैसे खांसी, बुखार, दर्द हो गया, आराम करने के लिए बोला जाता है। और रोगाणु को मारने के लिए क्या किया जाता है, एंटीबायोटिक दी जाती है। एंटीबायोटिक मतलब जैसे जीवाणु को मारने के लिए, ठीक है, एंटीबायोटिक या मलेरिया परजीवी को मारने के लिए, तो ये एग्जाम्पल दे रखे हैं। एंटीबायोटिक क्या है ये देख लीजिएगा, एंटीबायोटिक वैसे बताया पूछा नहीं है इस बार, आपको सिर्फ इतना ही बताना है। निवारण के सिद्धांत, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, सिद्धांत भी के साथ। तो ये सम, सामान्य विधियां हैं और रोग विशिष्ट, दो तरह से हम इसकी रोकथाम कर सकते हैं, सामान्य और रोग विशिष्ट। अब सामान्य देखिए, सामान्य में तो बेटा ऐसे ही है आपका।
सामान्य में तो नॉर्मल है, जैसे आपको पता ही है कि रोगों को निवारण करने के लिए सामान्य विधि दी जाती है, भीड़ भाड़ वाले जगह से बचना चाहिए, ठीक है, पानी को पीने से पहले उबालना चाहिए, यही नॉर्मल चीज़ें जो हैं वो सामान्य हो गई। विशिष्ट में क्या होता है, विशिष्ट वही दो तरीके से होता है। टीकाकरण आपने सुना होगा, है ना, टीका लग रहा है, इंजेक्शन तरीके जो बोलते हैं टीकाकरण। रोग, रोगों को रोकथाम के उचित उपाय प्रतिरक्षीकरण और टीकाकरण है, ठीक है। इसमें क्या करते हैं हम, रोगाणु स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में डाल दिए जाते हैं, रोगाणु के प्रवेश के लिए प्रतिरक्षा तंत्र धोखे में आ जाता है, उसे लगता है कि भाई कोई बीमारी आ गई, ठीक है, कोई रोगाणु आ गया, तो उसे लड़ने लगता है और लड़ते लड़ते फिर क्या होता है, वो सीख जाता है कि उससे कैसे लड़ना है। बाद में अगर कोई असलियत में सच्ची में भी कोई आता है तो उसे लड़ लेता है, तैयार रहता है। टेटनस, डिप्थीरिया, पोलियो, चेचक, क्षय रोग, ये सब इसके लिए टीके उपलब्ध हैं। आपने सुना होगा ना, टीके लगते हैं, पोलियो के भी टीके लगते हैं। हेपेटाइटिस देखिए, हेपेटाइटिस ए के लिए भी टीका उपलब्ध है। अब इसके बाद जो आपका क्वेश्चन आएगा, मेन क्वेश्चन जो है आपका, देखिए बीमारियां, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि किससे कौन कौन सी बीमारी होती है। तो ये तो बीमारी दे रखी है और ये सूक्ष्म जीव दे रखे हैं। आपको बहुत सारे सूक्ष्म जीव नहीं पढ़ने हैं, आपको सिर्फ तीन सूक्ष्म जीव पढ़ने हैं, वायरस, बैक्टीरिया और प्रोटोजोआ, ठीक है। तो यहाँ से देखिए protozoa, bacteria, virus, virus, protozoa, bacteria, virus, एक तरीके से पूरी टेबल ही हो गई। तो ये आपको याद होना चाहिए कि प्रोटोजोआ से कौन सी बीमारी होती है, मलेरिया होती है। बैक्टीरिया, टाइफाइड किससे होता है, बैक्टीरिया से होता है। एड्स किससे होता है, वायरस से होता है। डेंगू भी वायरस से होता है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होनी चाहिए। पूछा जाता है कि ये बीमारी किससे होती है, कौन से सूक्ष्म जीव से होती है, ठीक है। और आप ये भी पढ़ सकते हैं या कि कौन है वाहक है, कौन उस बीमारी को फैलाता है। वरना ये दो चीज़ें जो हैं फर्स्ट और सेकंड वाली रो, ये आपको अच्छे से करनी ही करनी है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपका चैप्टर ख़त्म हुआ। मैंने बेसिकली जनरली आपको पांचों चैप्टर अच्छे से बता दिए हैं कि आपको क्या क्या पढ़ना है। पूरी बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, पूरा चैप्टर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है मिड टर्म के लिए। मिड टर्म के लिए जो मैंने टॉपिक बताए हैं सिर्फ आप उतना उतना ही पढ़िए, आप अच्छा स्कोरिंग करेंगे। आई होप आपको ये सब अच्छे से समझ में आया हो, पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि वो इसे देख के और उतना ही पढ़ के अच्छे मार्क्स ला सकें। All the best for your exam. Thank you.